इजर बाका जिले के अमरपूर थाना शेत्रे के राजापूर गाउं के पास अवस्थित ठाकुर बारी की जमीन को लेकर दो पक्षों के बीच विवाद हो गया मामले में दोनों पक्षों ने एक दूसरे पर गोली बारी और बम बाजी कर दर्शन दर्शत फैलाने का आरोप लगाया इज़र घटना की सूचना मिलते ही बाका SDPO बिपिन बिहारी अमरपूर थानाय दक्ष विनोध गुमार दरोगा आरियन दल बल के साथ घटना स्थल पर पहुँचे और दोनों पक्षों की बात सुनी और मामले को शांत कराया अगर की गॉली बारे के पुश्टी पुलिस ने नहीं किये अगर अगर भागा पूपर साहरा जिए क्या मेंतर हुआ यहां कैलास कैलास राम जो मेरा मित्र है जी और कैलास राम का यह जमीन खरिदा है जैस्टी जमीलिया लेकिन इन लोग का जमीन रैस्टी ना पीवा सरका कोई डखल नहीं हुआ लेकिन यह लोग यहां के कुछ लोग ने इनसे रंगदारी मंग रहा है आज का गटना क्या हुआ आज का घटना जैमीन जब जोट करने ले आया तो यह लोग क्रीमनल लोग आगर करके यहां पर फारिग उरिंग करके और हम तो बाद में यहां पर पहुँचे कोई जख्मी नहीं है यह गोली किदर से चलाया है। कहां कर लोग कैंड नाव जमीन हो के सब्सक्राइब कर लोग है सब्सक्रांग मेरा जमीन हुए हैं यहां नौल लिए लोग बारी समझ से रंगवाजी मंगता है आज सीयोग आदेश हुआ था कि आप जाईए खेती बाड़ी के लिए जोतिये और अगर कोई करता है तो उसके उपर कानून करवाई होगा उसी आदेश के पर हमाए थे खेती बाड़ी के लिए विवाद और गोली बारी गी तो क्या कुछ है पूरा मामला किस कारण से दो पक्षों में विवाद हो गया और मारपीट और गोली बारी हुई जी मैं आपको बता दूँ कि भागलपूर जिले का खंजरपूर महले में स्रिस्री 108 दामोदर गोपार ठाकुरवाडी अवस्तित है इसी ठाकुरवाडी का बाका जिले के अमरपूर थाना चेत्र के राजापूर गाउ में करीब 32 बीगा जमीन वस्तित है जिस जमीन का यहां के ग्रामीनों के दोरा आवाद किया जाता था जमीन फ़र जमीं ठरजी तरीके से भागलपूर जिले के साबूर निवासी काईलास राम के दौरा खंदLी गई बटाईदारी ग्रामिनों ने बताया कि कैलास राम ने अपने गुर्गों के साथ गौँ आकर उक्स जमीन पर जबरम जोताई करना शुरू कर दिया और दासत पहलाने के लिए गोलीबारी भी किया हलाकि पुलिश ने गोलीबारी की पुछती नहीं किया जबकि बिपक्ची कैलास राम का कहना है कि उन्होंने उक्तिछ बिगा जमीन रजान ठाना छेतर के दोवीटी निवासी जिसके नाम से जमीन है बसंत सर्मा से खरी दिया है उसी का जोतावाद करने के लिए पहुँचा था जमीन की यहां पर बात हो रहे और जिस जमीन को लेकर विवाद खड़ा वाए तो हम यह जानना चाहिए कि यह जमीन आखिर है किसकी या क्या यह गैरमजर्वा जमीन है नहीं यह जमीन उस थाकुरवाड़ी के नाम से खट्यान है और इसमें कुछ पुरवजों का काना है जैसे कि इसके बिपक्ची कहलास राम का काना है कि उसमें ये बसंत साव का भी कोई पुरवज का के नाम से कुछ जमीन इसमें अंकित है वही जमीन को मैंने खरीदा है तो ये इस्थिती तभी सामाने हो सकेगी तो अंचला दिकारी के तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रिया है उन्होंने नापी वगर करने के कुछ बात कही है अंचला दिकारी ने इस्टिती को देखते वे दोनों जमीन मालिक को एक साथ अपने कारियाले में बुलाया है और उस जमीन के कागस को देखकर आगे की कारवाई की जाएगी इस जमीन की क्या इस्टिती है जी राज़ेश तमाम जान कहरें के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो रफ्तार मेडिया किस खास पेस्कर्श राज़ों से में फिलाल इतना ही आज़ेश